सवालों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं स्वामी जी। अच्छा, कामिनी का सवाल है और पिछले सात आठ महीने से पूरे शरीर में उनके एलर्जी हो गई है, तो स्वामी जी क्या उपाय है उनके लिए?
किसी भी तरह की एलर्जी हो, एक तो स्किन की एलर्जी है, स्किन की एलर्जी के लिए तो गोधन अर्क और नीम की गोली खा ले, नीम घनवटी, और खाली पेट डर्माग्रिट या सोरोग्रिट, और खाने के बाद जो है कायाकल्प वटी या महामंजिष्ठारिष्ट खदिरारिष्ट या कायाकल्प क्वाथ पी ले, अरे सब पूरा एलर्जी खत्म। किसी को स्किन की एलर्जी है तो एलोवेरा, आंवला एलोवेरा गिलोय जूस पी लो और एलोवेरा और नीम लगा भी ले, एलोवेरा और नीम का पेस्ट लगा ले, पूरी दांत खाज खुजली। कल जो है मैं पशुओं की भी जो लंपी वायरस की बात हो रही थी उसके बारे में मैं बोल के आया था कि ये एलोवेरा, ये नीम, ये लगाए भी गिलोय और ये सब खिलाए भी नीम आदि। और ये एक होता है ये श्वास की एलर्जी, तो जिनको श्वास की एलर्जी है उनको श्वासारी गोल्ड कर खाली पेट खाने के बाद करक्यूमिन गोल्ड और थोड़ा उनको दिव्य पेय या श्वासारी क्वाथ पी लेना चाहिए, पूरी एलर्जी गायब। और योग करने से तो फुल एनर्जी आ जाती है, फुल ऑफ एनर्जी। ओहो, तो अनुलोम विलोम करे, भ्रामरी उद्गीत करे। अगला प्रश्न आप ले लो।
अगला सवाल स्वामी जी सात समंदर पार अमेरिका के पेंसिल्वेनिया से आया है। राजू पटेल ये सवाल पूछ रहे हैं। राजू पटेल का कहना है कि घुटनों, एंकल्स में बहुत दर्द रहता है, कभी-कभी शुगर लेवल भी बढ़ जाता है, तो ये दर्द ना हो और शुगर लेवल भी कंट्रोल में रहे, क्या उपाय करें?
चलो ये करो। तो अमेरिका के राजू पटेल का जो सवाल है उसका जवाब ये है कि घुटनों के एड़ी के दर्द के लिए एक तो ये आगे पीछे ऐसे करें, यदि उनको सौभाग्य मिल जाए तो कभी यहाँ आ जाएं तो हम घुटने का एड़ी का दर्द जिसको वातकंटक कहते हैं, इसका कोई इलाज नहीं पूरे वर्ल्ड में, और ऑपरेशन करने के बाद भी घुटने दुखते रहते हैं, तो श्रृंगी चिकित्सा इसका अप्रतिम इलाज है। और पीड़ानिल पेय जिसमें एलोवेरा, गिलोय, पारिजात, निर्गुंडी, हार श्रृंगार <coughs> और सहजने का रसम बताते, पीड़ा नील गोल्ड, ऑर्थोग्रिट या ऑर्थोकेयर, ये छोटी छोटी चीज़ें, और ये अभ्यास ऐसे ऐसे कर लें, इतना कर लें। और कपालभाति अनुलोम विलोम कर ले, दही छाछ नींबू चाट टमाटर खट्टी चीज़ें ना खाएं, दूध में हल्दी शिलाजीत आदि का सेवन कर लें, बड़ा अप्रतिम लाभ होता है, एकदम से ठीक हो जाता है। तो बहुत लोगों को ये एड़ियों का दर्द, घुटनों का दर्द, घुटनों के दर्द के लिए ये भी एक अभ्यास है, घुटनों को ऐसे खींचा छोड़ा।
जी स्वामी जी।
जी मेरे भाई।
जी स्वामी जी, तो सात समुद्र पार भी जो हमारे दर्शक हैं उनको आपने बता दिया है, और सात समुद्र से पार से भी हम कह सकते हैं कि जो हमारे खास मेहमान है चीता भी भारत के धरती पर बस पहुंच चुके हैं। थोड़ी देर बाद हो सकता है हमें इनकी पहली झलक भी देखने को मिले।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।